नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि देपुरा सिरप का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, देपुरा सिरप को कैसे लेना चाहिए, और देपुरा सिरप की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी दिसकस करेंगे कि बोतल के अंदर सौर्ट कमपोजीशन कॉलिकेलसिफेरोल 60,000 इंटनाशनल यूनित होता है। विटामिन D3 को कॉलिकेलसिफेरोल के नाम से भी जाना जाता है। देपुरा सिरप का उप्योग शरीर में विटामिन D की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है। विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है। हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दातों में स्टोर होता है। और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है। जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है। तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है। जिसकी वज़े से धीरे धीरे हड्यां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं। हड्यां कमजोर होने की वज़े से हड्यों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़े से भी फ्रैक्चर हो सकता है। कैल्शियम और विटामिन D की कमी की वजह से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है और शरीर में कैल्शियम और विटामिन D की कमी होने पर शरीर की हड़ियों और जोरों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है इसके अलावा औस्टियोमालेसिया होने पर औस्टियोपोर होने पर हड्डिया कमजोर हो जाती है और शरीर के जोड़ों हड्डियों व मासपेशियों में दर्थ रहने की समस्या हो जाती है किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन D की कमी को होने से रोकने के लिए भी डॉक्तर डेपुरा सिरप को लेन की सला दे सकते हैं मा का दूद पीने वाले चोटे बच्चों में विटामिन D की कमी हो सकती है क्योंकि मा के दूद में विटामिन D की मात्रा बहुत कम होती है इसलिए मा का दूद पीने वाले बच्चों में विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्तर विटामिन D और क वैसे तो सही डोज में देपूरा सिरप को लेने पर ज्यादा तर व्यक्तियों में देपूरा सिरप की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को देपूरा सिरप को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। ज्यादा डोज में डेपुरा सिरप को लेने की वज़े से शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है। शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है अब हम डिसकस करेंगे की डेपुरा सिरप को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। डेपुरा सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। लेकिन देपुरा सिरप को खाना खाने के बाद लेना ज्यादा अच्छा होता है। 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों के लिए देपुरा सिरप की 5 मिलिलीटर की पूरी बोतल को एक बार में ही लेना रेक्मेंडेड होता है। आमतौर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर डेपुरा सिरप को सब्ता में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं और 8 सब्ताह तक लगातार लेने की सला दे सकते हैं। और 8 सब्ताह बाद डॉक्तर डेपुरा सिरप को महीने में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं और 6 महीने तक लगातार लेने की सला दे सकते हैं। देपुरा सिरप की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको देपुरा सिरप को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की डेपुरा सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। देपुरा सिरप को लेने के बाद यदि आप लैबोरेटरी में कोलेस्टरॉल की जाँच करवाते हैं, तो कोलेस्टरॉल टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई डोज में विटामिन दी को लेना रेकमेंडेड नहीं है। इसलिए ज़रुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्थनपान करा रही महिलाओं को कम डोज में विटामिन D के सप्लिमेंट्स लेने की सला दे सकता है। बाख्तर की सला के अनुसार ही देपूरा सिरप को लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका डेपुरा सिरफ से संबंधित कोई प्रशन है तो आप कमेंट करके पुछ सकती हैं.